प्रणाम नमस्कार मैं रेजनीश कुमार पांडे आप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूँ आपकी अपने चैनल प्रैक्टिस स्मोक ऐसे सी पर प्यारे दोस्तों प्रैक्टिस स्मोक को 9 वर्ष कंप्लेट हो गए हैं और उसी के उपलक्ष में प्रैक्टिस स्मोक ठीक है अपन कोड आप लोगों को यूज करना है पी एसी और आप जो है अप टू थर्टी परसंट डिसकाउंट पा सकते हैं उन सेलेक्टेड कोर्स पे तो आज ही जल्दी से जिसमें भी आप इंट्रस्टिड है पेट कोर्स या जो भी टैस सीरीज है प्रैक्टिस स्मोक की जिसमें आप आप लोग इंपोर्टेंट आपको लगे और आप लोग इंट्रस्टेड हो जिस भी परिक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं वो यहां से आप लोग पर्चेस कर सकते हैं ठीक है प्रैक्टिस स्मोक को नो वर्ष कंप्लेट हो गए हैं इस सांदार सफलता के लिए प्रैक्टिस स्मोक के सभी स्टूडेंट्स को हार्दिक हार्दिक धन्यवाद हार्दिक शुपकामनाएं मेरी तरफ से चलिए शुरू करते हैं दस महत्वपूर्ण प्रश्ण इसके अलावा एक दो एक्स्ट्रा इंफोर्मेशन भी आप लोगों को दूँगा और दो तीन स्टूडेंट्स की कमेंट्स की जीएस को लेकर बताएं कि कैसे तो वो भी चीज़े उस पर भी वर्क चल रहा है ठीक है वो भी आप लोगों को मैं बहुत ही जल्दी प्रोवाइट कराऊंगा तो शुरू करेंगे हम लोग लेकिन शुरू करने से पहले दो लाइने पुन है आप सभी लोगों के लिए ताकि आप लोगों के में अंदर उर्जा का संचार हो पाए आप लोगों के अंदर मोटिविशन मिले आप लोग जब भी पढ़ें तो इन लाइनों को गुन-गुनाएं देखिए जब भी आप निराश हूं या आपको लगे कि अब आप नहीं कर सकते या आपको लगे कि आप किसी गलत फिल्ड में तो नहीं है या आपको ऐसा लगे कि अभी हाँ से छोड़ देना चाहिए किसी दूसरे चीज को तो यह सोचेगा कि शुरू क्यों किया था ठीक है अगर शुरू किया था तो किसी ने जबरदस्ती से आप नहीं कर सकते आपके मन के किसी कोने से आवाज आई होगी कि रजनीश करो तुम कर सकते हो तुम अपने देखिए हार जीत पास फेल यह मान लीजिए उपर वाले के हाथ में छोड़ दीजिए लेकिन आपको महनत करना है ठीक है कल को यह ना ना होना वो अलग बात है ठीक है तो जब भी ऐसा कुछ लगे तो जो भी आपकी होबी से बुक पढ़ना कहीं घूमने जाना या गाना गुन गुनाना कुछ भी जो भी आपकी होबी है उसे करिए एक दो दिन पुरा एंजोई कीजिए और यकिन मानिए तीसरे दिन ऐसा पढ़ाई शुरू कर पाएंगे तो ऐसी चीजे कीजिए जब भी निराशा हो तो आप लोग मुझसे भी बात कर सकते हैं कमेंट कीजिएगा ठीक है मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा क्योंकि एक काफी लंबय समय मुझे भी स्वेड में हो गया है तो थोड़ा बहुत अन खुद ही में मश्गूल है कोई नहीं देगा साथ तेरा यहां हर कोई यहां खुद ही में मश्गूल है जिन्दगी का बस एक ही उसूल है तुझे गिरना भी खुद है तुझे संभलना भी खुद है तो लाख परेशानी आए उसे सहो ठीक है लाख कस्ट आए उसे सहो कितनी भी हार मिले उसे सहो जीत जरूर आएगी रात के बाद ही जो है दिन आता है तो हिम्मत रखिएगा धैरे रखिएगा ठीक है जरूर सफल होंगे शुरू करते हैं दस दस्पोर्ट आप लुक देख रहे हैं री संट लि गुरदीप सींग चेर्मन अ अन्य इंगल्यासिंग शेयरमन इसीड आफ एलेडर द्यूरर आफ दिन तो टो नूर्थ गोर्दीप सींग और मनेश्टर कोन है घूरदीप सिंग है धिन गीवन और अदिशनल चार्ज कि नीपको का मुख्याल्य कहाँ पर इस्तित है तो वह है फ्यारी दोस्तों शिलॉंग वेमें उम्हा ने कहा पर ओओं कि अगर मैं बात करूं किया सिलॉंग में याद रखेंगे इस ठीक है गुर्दीप सिंग ने एडिशनल चार्ज लिया है नेपकोगा याद रखेंगे अगला कोशन तुर्की के राश्ट्रपती कौन है वो इस दा प्रेजिडेंट ओफ तुर्की ठीक है तो यह सभी लोगों को पता है और यह पुनर निर्वाचित हुए रिएलेक्टिड ऑजीडेंट तुर्की के राश्ट्रपती हुईज चैप टैप एर्लगेन रिश्य भाइज टूल परीड तर्की के राश्ट्रपती है ठीक है डृच्टेप दैफ ओर्डोग से आढ़ीड लाजूपट अलए तुर्की अहीं थाइसनल थिए एंकारा है और तुर्किश लेरा जो है यहां की करनसी है हैस नेक्स कुछन हैस बिकम दो फर्सलों टॉनुफेक्च्टरा टूट सीव ग्रीम प्रो एको लेबल फोरец स्व इस ओटोमेटिव इस्वेटिवं प्रोदू के लिए ग्रीम प्रों प्राप्त करने वाला पहला निर्माता बन गया है कौन पहला निर्माता कौन बन गया है JSW Steel, JSW Steel, यानि की JSW Steel याद रखेंगे, पहला JSW Steel first manufacturer to receive green pro eco label for its automotive steel, ठीक है, और इसकी बात करें अगर हम JSW Steel Limited की तो इसका headquarter Mumbai महरास्ट में है और सज्जन जिंदल, सज्जन जिंदल इनके जो है CMD है, अगला question, recently the 0.5 meter diameter hypersonic wind tunnel at has been formally named the Rodham Narsimha hypersonic wind tunnel, हाल ही में 0.5 meter व्यास वाली hypersonic wind tunnel को चारिक रूप से Rodham Narsimha hypersonic wind tunnel नाम दिया गया है, किसने ये बनाया, किसने नाम दिया, तो ये IISC Bangalore ने दिया है, Indian Institute for Science, ठीक है, Indian Institute of Science, बैंगलूर ने जो है, इसे नाम दिया है, ही और इसक में जो है, hypersonic wind tunnel after late professor Rodham Narsimha, an aerospace scientist, ठीक है, इनके नामकरण पे ये जो हुआ है, और he was awarded पदम विभूशन, the second highest civilian award in India, in 2023, याने कि अभी, इन्हें जो है, पुरुशकार मिला, 2020 में इनकी जो है, म्रत्यू हो गई थी, विश्व दुख्द दिवस, प्रतिवर्स किस तारिक को मनाया जाता है, तो जून की पहली तारिक, याने कि फर्स्ट जून को जो है, विश्व दुख्द दिवस मनाया जाता है, इसका कुछ इंपोर्टन डाटा को हम लोग याद रखेंगे, फर्स्ट जून को मनाया जाता है, विश्व दुख्द दिवस, वर्ल्ड मिल्क डे, ठीक है, अगर मैं बात करूं, तो इंडिया is the largest producer of milk, followed by the US, Pakistan and China, and also account for 22% of the global milk production, यानि कि पूरे विश्व में सबसे बड़ा उत्पादन का बादूत का कोन करता है, भारत, उसके बाद, US, पाकिस्तान और चाइन, अगर मैं बात करूं, तो 100 में से 22% जवरूर्तों को वैश्विक, ठीक है, global milk production, 22% पूरे विश्व का, अकेला इंडिया करता है, अगला कोशन, वेत कुमारी घई, has passed very recently, she was a noted scholar, वेत कुमारी घई का हाल ही में निधन हो गया है, वह है एक विख्यात, ठीक है, विदवान थी संस्कृत की, किसकी थी प्यारे दोस्तों, संस्कृत की, संस्कृत की विदवान थी वो, ठीक है, वेत कुमारी घई, जो है, वो noted संस्कृत ही scholar थी, जिनका हाली में जम्मू कश्मीर में जो है, वो निधन हो गया है, सोलह दिसंबर 1931 को प्रतापगर महुला जम्मू में इनका जनम हुआ था, जम्मू यूनिवस्टी से संस्कृत रिपार्टमेंट से थी और डोगरी लैंग्वेज मैं फिर आप लेकों से बोलूंगा जमू कश्मीर में कौन सी भाशा बोली जाती है, तो वहां के डोगरी ज लिमिटीड के नई अध्यक्ष्वर प्रवंद निदेश्यक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो वह किया गया है, अमरेंदर प्रकाश को, अमरेंदर प्रकाश हैस बीन अपॉंटेड अस दान्यू सी अमडी ओफ से लिमिटेड रिसेंटली, इस्टील शेल की अगर बात करूं तो स्थाफना 1973 में हुई थी, जिसके हैड़ क्वाटर कहां पर है, नियू डैली में, ठीक है, तो सेल यानि कि स्थील अथोर्टी ओफ इंडिया का हैड़ क्वाटर कहां पर है, नियू डैली में, नेक्स्ट कोशन, हाल ही में अतुल वर्मा को तीन महिने के लिए महानिदेशक की रूप में विस्तार दिया गया, रिसेंटली अतुल वर्मा हैस बिन गिवन अन एक्स्टेंशन एस दाइरेक्टर जनरल ओफ डैश फोर थ्री मन्स, ठीक है, कॉम्पटिशन कमिशन ओफ इंडिया का इन्हें, इन्हें महानिदेशक बनाया गया है, तीन महिने का विस्तार दिया गया है, कल मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ रहा था, तो एक स्टुडेंट ने, मैं नाम मि erियू कर रहा हूं, शायद इंडियां के कमेंट था, तो थिरवी मैं आप लोगों भी सुनाओंगा सौंग भी सुनाओंगा ठीक है फिलाल हम लोग पढगे खुम्मन लगा कर पढगे जब आप लोग को भी थोड़ा सा भी तीक किस चीज का तनाव किस चीज़ की टेंशन ठीक है अच्छा भला शरीर दिया है ईश्वर ने इतने प्यारा परिवार दिया है खा कोई तवियत खराब कर लें तो यह कोई बात नहीं होती है तो टेंशन वगएरा कुछ नहीं होता है ठीक जो भी प्रोब्लम सो मेरे साथ शेर कर सकते हैं अपने बड़े मम्मी पापा दोस्त ठीक है उनसे शेर कीजिए शेर जरूर कीजिए मन में नहीं रखना जो भी प्रोब ठीक है तो फिलाल गाने में बात चले थी तो गाना भी जरूर सुनाओंगा तो अतुल वर्मा को तीन महीने का कारेकाल जो विस्तार दिया गया है महानिदेशक के रूप में कॉम्टिशन कमिशन ऑफ इंडिया में दिया गया है अगर मैं बात करूं इस्टैब्लिश की कॉम अगला कुशन रिसेंटली के रूप में कारेस संभाला है वह किसके उत्राधिकारी के रूप में आये हैं तो वह बढ़ा सा गलत हुआ यहां पर राजेश गोपिनाथन ठीक है राजेश गोपिनाथन ठीक है यहां सक्सीडिड राजेश गोपिनाथन टटकल संटन सी सर्विस टीस बहुती प्रसिद्ध कंपनी है ठीक है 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 का मुंबाई महारास्ट्र और एन चंदर शेखन इसके जो है चेर्मेन है अजय आदव नेक्स्ट कॉशन अजय आदव है इस बीन अपॉंटेश्ट अस्टा मैंजिंग डिरेक्टर अफ इस सॉलर एनर्जी कॉपरेशन ओफ इंडिया लिमेटिड ही इस एन आई-एस ऑफिसर फिच के अडर ठीक है तो जो अजय आदव है जो कि एमडी बने है सॉलर एनर्जी कॉपरेशन ओफ इंडिया की वहार के है अजय आदब जो की सॉलर एनर्जी कॉपरेशन ओफ इंडिया के मडी बने हैं वाइस ऊफिसर भिहार गे के ठीक है हैण है उनले एनर्जी कॉपरेशन ओफ इंडिया का हैड़ कोर्णिया का नुदेली में चेर्म, बहुपेंदर सिंग भला तो अशा करूओंगा एंजोय किया होगा ठीक है शेशन को और आप लोग मन लगा कर पढ़ाई कर रहे होंगे फिर भी यदि कोई मानली जिस समस्या है तो मुझसे आप लोग पूछ सकते हैं ठीक है और जो भी आपकी जो प्रॉब्लम्स होगी उसे शोट आउट करने की कोशिश करूँगा जी एस के ऊपर जो वीडियो का भी बोला था वो भी सारी चीज़े करेंगे हम लोग धीरे धीरे ठीक और जो शोंग का है वो भी नेक्स्ट लास में सुनाने की कोशिश करूँगा अच्छे से पूरा गला गरारे वगरा करके एक तम अच्छे से आऊंगा और तब आप लोगो को भी सुनाऊंगा मैं बार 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 बोलता हूं पडहाई कैजिए पड़ाई की नहीं उसे और की सब्सक्राइब और müssen कुछ नहीं होता ठीक है ठीक है ठीक है टेंशन अगर हो रहे तो उसका कारण ढूंड़ और उसे हटां रहें तेंशन मोंग internal दो तरीक है परिवार में किसी की तवित खराब हो गई कुछ निस परिवार में दिक्कत हो गई वो तो एक रियल टेंशन तो उसका एक उचित solution भी है उसे ढूंड के जो है करें और एक जबरदस्ति का किसी ने कुछ कह दिया किसी को बुलाया वो नहीं आया ना मतलब समझ रहे हो आप लोग सारी चीज़े आज टीचर में नहीं बोल सकता तो वह यह सारी जीज़े ना बेवजह की टेंशन है तो उसे पाले जाओ उसे लिए जाओ तो चलती रहेगी ठीक है जब तक लाइफ है तब तक वह वाली टेंशन रहेगी ठीक है और जो पहली वाली टेंशन है वह बहुत कम आती है तो डेली का नहीं आता तो उसका एक उचित और वाजिब जो समाधान वह भी ढूंड के निकाला जा सकता है तो टेंशन फ्री रहेए विध्यारती है विध्यारती जीवन में टेंशन फ्री रहना चाहिए सिर्फ एक लक्ष है पढ़न पढ़ना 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 इसके लावा और कुछ नहीं कल पुन हम उलाकात होगी तब तक के लिए खुम मन लागाखर पढ़ाई कीजिए नमस्कार जय हिंद जय भारत